Hello everyone, welcome to agriculture Adda 24/7। Agriculture Adda 24/7 में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास, और आज हम देखते हैं कि क्या खास करने वाले हैं। ठीक है, बहुत खास होने वाला है आज का सेशन जो है, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए बच्चों शुरू किया जाए अपनी क्लास को और देखते हैं कि आज क्या खास रहेगा। चलिए शुरू करते हैं। वेरी गुड इवनिंग शैलेंद्र। चलिए, क्या वेरी गुड इवनिंग। चलिए बच्चों शुरू करते हैं अपनी क्लास को, आज बहुत खास होने वाला है। चलिए वेरी गुड इवनिंग आरुषि। बच्चे आज हम लोग rubber के बारे में पढ़ने वाले हैं, यानी कि जो rubber का प्लांट होता है उसके विषय में हम लोग जानकारी करने वाले हैं। उसके विषय में डिटेल डिस्कशन करेंगे क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। Rubber से आपके क्वेश्चंस बनते हैं और काफ़ी सारे क्वेश्चंस आजकल बनने लगे हैं। चलिए तो देखते हैं कि सबसे पहले क्या है। और चलिए जो बच्चे नए जुड़े हैं हमारे साथ वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। ठीक है, चलिए आगे हम लोग बात करेंगे कि ये जो अड्डा का आपका एप्लीकेशन है उस अड्डा के एप्लीकेशन को आप लोग डाउनलोड कर लीजिए और यहाँ पर जो फ्री क्विज हैं वो भी आपको मिलेंगे। साथ ही साथ आपको जो वाईटी वाले वीडियोस हैं, यानी कि जो यूट्यूब पर वीडियोस आप लोग देखते हैं, वो भी वीडियोस का लिंक आपको यहाँ पर धीरे धीरे मिलने लगेगा। ठीक है, तो आपको बहुत जगह घूमने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बहुत खोजने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको सारे वीडियोस यहीं पर मिल जाया करेंगे। तो चलिए आगे चलते हैं। आगे हम लोग देखेंगे कि क्या खास होने वाला है। क्या आगे हम लोग देखेंगे कि क्या खास होने वाला है। Rubber, जिसको पैरा rubber भी कहते हैं। क्या rubber, जिसको पैरा rubber भी कहते हैं, ये इसका दूसरा साइनोनेम होता है क्या। चलिए very good evening Arushi, Pragati and Bhumika. तो बच्चे क्या इसको पैरा rubber भी कहते हैं और इसका जो साइंटिफिक नेम है वो है क्या आपका हैवे ब्राजीलिएंसिस। क्या हैवे ब्राजीलिएंसिस इसका बोटेनिकल नेम होता है, या फिर आप इसको साइंटिफिक नेम बोल सकते हैं। ठीक है, चलिए यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। फैमिली की बात करें तो फैमिली इसकी होती है क्या, फैमिली इसकी होती है you four B A C. ठीक है, फैमिली क्या होती है, फैमिली होती है you four B A C. बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान रखेंगे। क्या फैमिली you four B A C और इसका साइंटिफिक नेम आप याद रखेंगे। उसके बाद आपने अगर rubber का प्लांट नहीं देखा है तो हम आपको दिखा देते हैं कि rubber का प्लांट देखने में लगता कैसा है। तो ये मैंने उसकी सिर्फ इमेज रखी है क्योंकि पूरे प्लांट की इमेज आपको नहीं समझ में आएगी। ठीक है, आप उसको नहीं से एनालाइज कर पाएंगे। ये आपका rubber प्लांट है, देखने में बिल्कुल कैसा लगता है, जैसे आपका क्या हो, फाइकस बेंगालेंसिस हो। क्या हो, देखने में बिल्कुल सिमिलरिटीज आपकी कैसी लग रही हैं, फाइकस बेंगालेंसिस जैसी लग रही हैं, यानी कि जो आपका बरगद का प्लांट होता है उसके जैसा आपको देखने में ये लग रहा है। ठीक है, क्या चलिए आगे हम बात करेंगे, आगे देखेंगे कि आगे क्या है। इमेज हमने आपको दिखा दी, यहाँ से आपको आइडिया लग जाएगा कि ये देखने में कैसा लगता है। बाकी चीज़ें हम आगे डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें आपकी होती है। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि आगे अब हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं। तो हम अब बात करेंगे इसके ओरिजिन प्लेस की। किसके? बेर के, आ, माफ करना बेर कह रहा हूँ, हम लोग rubber के, किसके? Rubber के ओरिजिन प्लेस की बात करेंगे। Rubber के ओरिजिन प्लेस की बात, तो rubber का जो ओरिजिन प्लेस है बच्चे वो आपका कौन सा? Amazon river basin of southern America, यानी कि दक्षिण अमेरिका का जो अमेजॉन रिवर बेसिन है, यानी कि अमेजॉन नदी का जो बेसिन वाला इलाका है वो आपका इसका ओरिजिन प्लेस माना जाता है। क्या माना जाता है? अमेजॉन नदी के जो बेसिन वाला जो इलाका है साउदर्न अमेरिका में, वो इसका ओरिजिन प्लेस माना जाता है। और कह रहा है कि this crop was introduced to South Asia through Kew Garden. देखो क्यू गार्डन है एक, क्या है? एक गार्डन है जिसका नाम है कीव, वो आपका कहाँ है? वो है आपका साउथ एशिया में, आ, माफ करना, वो है आपका यू, किसमें? वो है आपका यूके में, यानी कि यूनाइटेड किंगडम में। वहां से ये इंट्रोड्यूस हुआ था। कहाँ पर? साउथ एशिया वाला जो रीजन है उस रीजन में इंट्रोड्यूस हुआ था। और उसके बाद ये क्या हुआ, कब? 1970 में आया, 1970 में आया। और कह रहा अब ये क्या हो गया है, पूरे ट्रॉपिकल रीजन में, यानी कि जितना भी ट्रॉपिकल रीजन है एशिया, अफ्रीका और अमेरिका का, वहां पर ये ग्रो कराया जाता है। ठीक है, क्या कि कौन सा इसका ओरिजिन प्लेस है? अमेजॉन रिवर बेसिन जो है वो इसका ओरिजिन प्लेस है। और ये कीव गार्डन जो यूके है वहाँ से ये आया था इन साउथ एशिया में, वहीं से इंट्रोड्यूस हुआ था 1970 के आसपास। और अब इसकी जो कंडीशन है, यानी कि पूरे ग्रो कर, करने की बात की जाए तो अब ये धीरे धीरे करके कहाँ पर पूरे साउथ एशिया में, आ, मतलब पूरा जो ट्रॉपिकल रीजन है, चाहे वो एशिया का हो, आपका अफ्रीका का हो या फिर आपका अमेरिका का हो, उन सारी जगहों पर क्या करने लगा है, सारी जगहों पर ग्रो होने लगा है। ठीक है, बोलो यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं बच्चे? चलिए यहाँ तक अगर चीज़ें क्लियर हैं तो अब हम आगे चलेंगे। आगे हम बात करेंगे एक सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है वो हम देखते हैं। <clears throat> क्या सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है वो हम देखेंगे। कह रहा है कि India's rank, India ranks fifth and fourth in total area and production. कह रहा है कि अगर एरिया के बिहाफ में बात करें, किसके एरिया के बिहाफ में बात करें तो जो इंडिया की रैंक है वो कितनी है, वो है आपकी फिफ्थ। और अगर प्रोडक्शन के बिहाफ में बात करें, किसके प्रोडक्शन के बिहाफ में बात करें तो इंडिया की रैंक है कौन सी, फोर्थ। ठीक है, कौन सी, फोर्थ। ये डाटा है, आपको ध्यान रखना है। इस डेटा से आपका क्या होगा, इस डेटा से क्वेश्चंस बनते हैं। सीधे सीधे पूछा जाता है कि इंडिया की रैंक बताओ एरिया और प्रोडक्शन में। rubber से आपके बहुत ज़्यादा अंदर क्वेश्चन नहीं बनते हैं, मैं फिर भी क्लियर कर रहा हूं। क्वेश्चन जो बनेंगे वो आपका डेटा से बनेगा। कुछ और पॉइंट्स हैं वो मैं आपको बताऊंगा क्लास में, जब मैं पढ़ाऊंगा तब मैं आपको बताता चलूंगा कि कहां से क्वेश्चन आपका बनता है। चलिए, very good evening to Malik और very good evening to Ravi. ठीक है बच्चे, चलिए ये है आपका प्रोडक्शन। और एक खास बात है, कह रहा है कि <clears throat> नेचुरल rubber ध्यान रखना बच्चे, नेचुरल rubber और सिंथेटिक rubber दोनों चीज़ें अलग हैं। हम नेचुरल rubber की बात कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि वो rubber जो हम प्लांट से ऑब्टेन करते हैं, यानी कि प्लांट से प्राप्त करते हैं, हम उस rubber की बात कर रहे हैं, उसको नेचुरल rubber कहते हैं। कह रहा it productivity India's rank first in the world. अगर प्रोडक्टिविटी की बात की जाए, किसकी, अगर प्रोडक्टिविटी की बात की जाए, किसकी, प्रोडक्टिविटी की बात की जाए तो जो इंडिया की रैंक है वो विश्व में सबसे ज़्यादा है। क्या है, विश्व में सबसे ज़्यादा है, यानी कि पहली रैंक है किसकी, प्रोडक्टिविटी के बिहाफ पर इंडिया टॉप पर है। ये बात आप ध्यान रखेंगे और ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। ठीक है, क्या बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इसको आप ध्यान रखेंगे। चलिए यहां तक चीज़ें क्लियर हैं, यहां तक बच्चे अगर चीज़ें क्लियर हैं तो अब हम आगे चलेंगे। यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको और क्लियर कर दूं, अगर हम इंडिया के बिहाफ में बात करेंगे तो जो सबसे ज़्यादा सबसे स्टेट है, यानी कि मेजर rubber प्रोड्यूसिंग स्टेट की बात करें तो वो आपका कौन सा है, वो है आपका केरला। ठीक है, वो आपका है केरला। क्या है, केरला है। ठीक है, जो rubber प्रोड्यूसिंग स्टेट में सबसे आगे होता है। ठीक है, चलिए इसको आप ध्यान रखेंगे, यहां से क्वेश्चंस आपके बनते हैं। आगे हम चलेंगे तो आगे हम बात करेंगे, अब बात करेंगे किसकी, क्लाइमेट की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे, अब हम बात करेंगे बच्चे क्लाइमेट की। तो क्लाइमेट कैसी चाहिए इसको ग्रो कराने के लिए, तो कह रहा है ट्रॉपिकल क्लाइमेट चाहिए। पीछे भी मैं आपको बता चुका हूं कि ये ट्रॉपिकल रीजन जो भी है एशिया, अफ्रीका या अमेरिका का, वहां पर ग्रो करता है। तो आप समझ सकते हैं कि इसको ट्रॉपिकल क्लाइमेट चाहिए, वो भी कैसी, tree of warm humid climate, यानी कि ये जो आपका प्लांट है इस ये कैसा वार्म ह्यूमिड क्लाइमेट का प्लांट है, यानी कि जहां पे कंडीशन वार्म ह्यूमिड होगी, यानी कि टेम्परेचर ज़्यादा होगा, ह्यूमिडिटी ज़्यादा होगी, वहां पर ये बहुत अच्छे ढंग से ग्रो करेगा। ये बात आपको मालूम है कि जो आपका ये प्लांट होता है ट्रॉपिकल रीजन में जब ग्रो करेगा तो ट्रॉपिकल रीजन में टेम्परेचर भी ज़्यादा होता है और जहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा होगा ह्यूमिडिटी वहाँ पर ज़्यादा होगी। ठीक है, चलिए उसके बाद हम बात करते हैं टेम्परेचर की कि किस टेम्परेचर पर ये ग्रो करेगा। क्या किस टेम्परेचर पर ये ग्रो करेगा, तो 21 टू 35, यानी कि 21 से लेकर 35 डिग्री का टेम्परेचर जो होगा, 21 से लेकर 35 डिग्री सेंटीग्रेड का जो टेम्परेचर होगा वो सबसे बढ़िया टेम्परेचर होगा। किसकी ग्रोथ के लिए? rubber प्लांट के ग्रोथ के लिए वो सबसे अच्छा टेम्परेचर है जहां पर ये आपका प्लांट अच्छे से सर्वाइव करेगा। अगला पॉइंट है एल्टीट्यूड की अगर बात करेंगे, किसकी? एल्टीट्यूड की अगर हम बात करेंगे तो जो आपका rubber प्लांट है वो 500 metre mean as sea level, यानी कि 500 मीटर समुद्र तल से ऊंचाई कितनी? 500 मीटर समुद्र तल की ऊंचाई तक ग्रो करेगा। बोलो बच्चे, यहाँ तक चीज़ें समझ में आ रही हैं? अगर समझ में आ रही हैं तो कमेंट करते रहा करो कि हाँ सर चीज़ें समझ में आ रही हैं, और साथ-साथ लाइक भी करते जाया करो। क्या? साथ ही साथ लाइक भी करते जाया करो बच्चे। तो एल्टीट्यूड 500 मीटर की ऊंचाई, यानी कि समुद्र तल से 500 मीटर की ऊंचाई तक क्या करेगा? 500 मीटर, मीटर तक की ऊंचाई तक ग्रो करता है। उसके बाद क्या है? उसके बाद कह रहा है सनशाइन, ट्रॉपिकल कंडीशन में ग्रो कर रहा है। तो जब ट्रॉपिकल कंडीशन में ग्रो कर रहा है तो आपको मालूम है कि सनशाइन वहां पर ज़्यादा रहेगी, और कितनी रहेगी उसकी हम बात कर लेते हैं। कह रहा है it is a sun loving tree requiring six hour of sunshine per day throughout the year. कह रहा है कि ये जो rubber का प्लांट है ये कैसा है? सन लविंग ट्री है, यानी कि इसको सनलाइट बहुत पसंद होती है। उसके साथ साथ ये कह रहा है कि मिनिमम इसको छः घंटे सनशाइन आवर चाहिए पूरे साल के लिए। कितनी? सिक्स आवर सनशाइन चाहिए इसको पर, पर पर डे पर ईयर। क्या? Six hour sunshine per day per year चाहिए। ठीक है, कह रहा है कि और that is about, that is about two hundred hours per year, यानी कि अगर एवरेज की बात की जाए, क्या अगर एवरेज की बात की जाए तो लगभग कितना, 200 घंटे पर ईयर, यानी कि एक साल में इसको 200 घंटे या फिर 6 घंटे पर डे के हिसाब से चाहिए। तो एक एवरेज डेटा आपका बता दिया गया है, जिस एवरेज डेटा के हिसाब से इसको आपको ध्यान रखना है। ये क्वेश्चन आपका बन जाता है या यहाँ से क्वेश्चंस आपके बनते हैं। ठीक है, चलिए आगे देखेंगे, आगे बात करेंगे, आगे देखेंगे रेनफॉल की बात करेंगे। किसकी? रेनफॉल की बात करेंगे तो कह रहा है कि ये वहां पर अच्छे से ग्रो करेगा जहां पर रेनफॉल 200 सेंटीमीटर से ज़्यादा होगी, यानी कि 200 सेंटीमीटर मिनिमम चाहिए ही चाहिए इसको रेनफॉल, यानी कि हाई रेनफॉल एरियाज अगर है तो वहां पर ग्रो करेगा। 200 सेंटीमीटर से अगर कम है रेनफॉल तो वहां पर ये थोड़ा सा मुश्किल होगा। क्यों? क्योंकि आपको मालूम है कि ट्रॉपिकल रीजन में बारिश वैसे भी क्या होती है, ज़्यादा होती है। इतना तो आप समझते होंगे, ज्योग्राफी आपने देखी होगी, आपने पढ़ी होगी, तो उससे आप ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन का पता तो लगा सकते हैं। बोलो यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं बच्चे? चलिए यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं तो फिर हम आगे चलें और आगे देखते हैं।
आगे हम लोग बात करेंगे सॉइल की। किसकी? सॉइल की बात करेंगे। तो सॉइल की बात करेंगे और सॉइल में देखेंगे, कह रहा है कि इसकी जो सॉइल के लिए डेप्थ चाहिए प्लांट्स के ग्रो करने के लिए, वो डेप्थ आपकी कितनी होनी चाहिए? 125 सेंटीमीटर होनी चाहिए, या फिर आप इसको मीटर में भी कन्वर्ट करके लिख सकते हैं 1.25। ठीक है, तो कह रहा है कि 125 सेंटीमीटर गहराई होनी चाहिए डेप्थ। गहराई से मतलब बच्चे आप समझते हैं ना कि जो आपकी ये सॉइल है, यानी कि मैं वर्टिकल काट रहा हूँ इसको, वर्टिकली समझिए आप, ठीक है। तो ऊपर की जो है ये 30 सेंटीमीटर वाली, ये आपकी होती है टॉप सॉइल। क्या होती है? टॉप सॉइल होती है। और उसके नीचे जो है वो होती है सब सॉइल। हम ज़्यादा वो नहीं पढ़ रहे हैं, क्या हम सोशल सॉइल साइंस नहीं पढ़ रहे, हम सिर्फ जनरली आपको समझा रहे हैं कि ये टॉप सॉइल है, ये सब सॉइल है। तो ये जो वर्टिकल गहराई है ये ज़्यादा होनी चाहिए, बीच में कोई हार्ड पैन नहीं होना चाहिए, ताकि रूट्स का डेवलपमेंट कैसा हो सके, अच्छे से हो सके। ठीक है बच्चे, यहाँ तक क्लियर है। आगे कह रहा है कि slope, a gentle slope is needed, यानी कि थोड़ा बहुत एंडुलेटेड अगर लैंड है, स्लोप है, ऊंची ऊबड़ खाबड़ लैंड है, तो कोई दिक्कत नहीं है, आराम से अच्छे से वहां पर ग्रो करेगा। पीएच क्या चाहिए? तो पीएच जो चाहिए वो 5.5 से लेकर 6.6 चाहिए। क्या? 5.5 से लेकर 6.5 चाहिए, जो कि सबसे बढ़िया होता है। क्या? जो कि सबसे बढ़िया होता है आपका पीएच, किसके लिए? आपके rubber के प्लांट के ग्रो कराने के लिए। ठीक है, क्या rubber के प्लांट के ग्रो कराने के लिए सबसे अच्छा पीएच होता है। ठीक है, बोलो यहां तक चीजें क्लियर है। कह रहा है कि अगर सॉइल की बात करें किसकी, और अगर पूछें कि कौन सी सॉइल, तो डीप मैंने आपको बता ही दिया है, साथ ही साथ लेटराइल जो सॉइल होती है या लेटरेटिक जो सॉइल होती है वो सॉइल सबसे बढ़िया होती है। क्या? लेटरेटिक सॉइल जो होती है सबसे बढ़िया होती है। टेम्परेचर मैंने आपको पीछे बता ही दिया, मैंने आपको डेप्थ भी बता दी, साथ ही साथ मैंने आपको पीएच भी बता दिया कि कितना पीएच चाहिए, 5.5 से लेकर 6.5 तक चाहिए। सबसे अच्छा पीएच होता है किसको? rubber के प्लांट को ग्रो कराने के लिए। ठीक है, यहां तक चीजें क्लियर हैं बच्चे। चलिए, अगर ह्यूमिडिटी आपसे पूछ ले, क्या अगर आपसे ह्यूमिडिटी पूछ ले कि ह्यूमिडिटी का परसेंटेज क्या चाहिए, क्या ह्यूमिडिटी का परसेंटेज क्या चाहिए, तो मिनिमम आपका 80% ह्यूमिडिटी कैसा होता है, सफिशिएंट होता है आपकी rubber के प्लांट की ग्रोथ के लिए। कितना? 80% ह्यूमिडिटी सबसे अच्छी होती है rubber के प्लांट की ग्रोथ के लिए। चलिए आगे हम चलते हैं, बात करते हैं प्रोपोगेशन की।
किसकी बात करते हैं? प्रोपोगेशन की। तो देखो बच्चे, प्रोपोगेशन इसका कई तरीके से होता है। कैसे? प्रोपोगेशन इसका कई तरीके से होता है, लेकिन जो सबसे बेस्ट मेथड होता है, यानी कि जो सबसे पॉपुलर मेथड होता है, वो है आपका बडिंग। क्या प्रोपोगेशन में जो सबसे पॉपुलर मेथड है वो है आपका बडिंग, और हम उसी बडिंग के बारे में करेंगे बात। क्या हम उसी बडिंग के बारे में बात करेंगे? हम ज़्यादा बहुत है तो बहुत सारे मेथड, क्लोन मेथड भी है, सीडलिंग मेथड भी है, ठीक है, और भी बहुत सारे मेथड हैं, लेकिन हम बात सिर्फ करेंगे किसकी, जो आपका सबसे इंपॉर्टेंट है या फिर सबसे पॉपुलर मेथड आपका होता है। ठीक है, तो कह रहा है कि popular method of vegetative propagation in rubber is by bud grafting. क्या बड ग्राफ्टिंग या बडिंग एक ही बात है बच्चे, कंफ्यूज मत होना, ठीक है। चलिए उसके बाद कह रहा है using buds of selected mother tree, यानी कि मदर ट्री जो है उससे क्या करते हैं, बड को सिलेक्ट करते हैं और उसको ग्राफ्ट कर देते हैं, उसी को बडिंग कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं, उसी को बडिंग कहते हैं। बोलो बच्चे, यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं? यहाँ तक अगर क्लियर हैं तो फिर हम लोग आगे चलते हैं। चलिए, क्या फिर हम लोग क्या करेंगे, आगे चलेंगे। चलिए, कह रहा nursery seedling can be bud grafted when they attain a girth of pencil above the collar. कह रहा है कि जो नर्सरी में आपने सीडलिंग तैयार की है उसको हम ग्राफ्ट कर सकते हैं, और ग्राफ्ट कब करेंगे, जब जब उसकी ग्रोथ जो है, यानी कि जो ग्रोथ है वो पेंसिल थिकनेस या उससे ज़्यादा की हो जाएगी, तब हम क्या करेंगे, उसको ग्राफ्ट कर सकते हैं। ठीक है, यहां तक चीजें क्लियर हैं, क्या कर सकते हैं। उसके बाद कह रहा है budded stalks are ready to be stumped above four weeks after budding. कह रहा है कि जो हम बडिंग करते हैं उसके जो प्लांट्स हैं वो कितने चार वीक्स के बाद रेडी हो जाते हैं। कह रहा they are cut ten to fifteen centimetre above the bud patch and the stumps are pulled out and transplanted in the main field. ये आपको नहीं समझ में आया होगा, इसको मैं आपको समझा देता हूँ। कह रहा है कि जब हम बडिंग करते हैं, देखो साधारण सी बात है, जैसे ये आपका प्लांट है, इसमें कोई ये बड है, और जब हम बडिंग करेंगे तो हम सिर्फ बड का इस्तेमाल करते हैं। तो हम जब बड का इस्तेमाल करेंगे तो सिर्फ इस वाले एरिया से बड को निकाल देंगे, यानी कि जो उसका बार्क होता है उसको हम निकाल देते हैं, और निकालने के बाद दूसरी बड को वहां पर लाके चिपका देते हैं, बाकी ऊपर का प्लांट हम कट नहीं करते हैं। ठीक है, जब ये बड आपकी वहां पर लग जाती है और क्या होता है, उसके साथ साथ ये सरवाइव कर जाती है और यहाँ पर नई ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है। क्या नई ग्रोथ आपकी स्टार्ट हो जाती है, तब वो कितने दिन में, चार महीने, चार, माफ करना चार महीने नहीं, चार वीक, क्या चार वीक में आपकी आ जाएगी। तो जब यहाँ पर ग्रोथ आ जाएगी तब हम इस वाले पोर्शन को कट कर देते हैं।
ठीक है, क्या करते हैं, तब हम इस वाले पोर्शन को कट कर देते हैं। उसमें लिखा है कि they are cut 10 to 15 centimetre above the bud patch. ठीक है, यानी कि बड पैच के एबव कितना, 10 से 15 सेंटीमीटर, यानी कि लगभग जो भी आपका 10 से 15 सेंटीमीटर बनेगा उसके ऊपर से हम उसको काट देते हैं और ये वाली ग्रोथ आपकी चलती रहेगी। ठीक है, और उसके बाद हम इसको निकाल कर और मेन फील्ड में ट्रांसप्लांट कर देते हैं जहां पर हमको ट्रांसप्लांट करना होता है। बोलो यहां तक चीजें क्लियर हैं बच्चे? चलिए सर, यूपी कैटेट पीजी वालों को अलग से आएगा या जो भी आया है उसी में अप्लाई करना होगा? अच्छा, सीयूसीटी, मुझे लगा यूपी का, सीयूसीटी का बच्चा आ चुका है। चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी की अगर आप बात कर रहे हैं, ठीक है, हाँ सीयूसीटी का उसी में अप्लाई होगा, एक साथ ही, एक साथ ही अप्लाई होगा। एमएससी एजी के लिए इंपॉर्टेंट क्रॉप है क्या या छोड़ सकते हैं? बच्चा देखो, क्रॉप आपकी पूछी जाती है अगर आपका horticulture syllabus लिखा है तो उसके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर इंपॉर्टेंट ना होता तो मैं यहाँ पर बिल्कुल भी आपको नहीं पढ़ाता। ठीक है, किसी ना किसी एग्जाम में इंपॉर्टेंट है और क्वेश्चन बनाने के लिए कोई ज़रूरी नहीं है कि वो किस क्रॉप को पूछे। ठीक है, इंपॉर्टेंट नहीं होता या क्वेश्चंस बिल्कुल ना बनते होते तो मैं यहाँ पर आपको नहीं पढ़ा रहा होता, क्योंकि ना मैं अपना समय खराब करता ना मैं आपका समय खराब करता, मैं यहाँ पर किसी और दूसरी क्रॉप कर लेकर आता। ठीक है बच्चे, तो इंपॉर्टेंट है, आप इसको पढ़िए। कुछ ना क्वेश्चंस आपके यहाँ नहीं तो कहीं और किसी ना किसी एग्जाम्स में क्वेश्चंस आपके बनेंगे। ठीक है, और सीयूसीटी की बात है बच्चे, तो सीयूसीटी में देखो क्या होता है कि सीयूसीटी का जो फॉर्म आ गया है उसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी अच्छी यूनिवर्सिटी है, वहां से आप कर सकते हैं। ठीक है, अप्लाई करिए, सिलेक्शन होगा, तैयारी भी करिए, एग्जाम आपका दीजिए, होगा। सेंट्रल यूनिवर्सिटी, चलिए हाँ अच्छी यूनिवर्सिटी है, आप दीजिए आराम से। ठीक है, तो हम इसको बात कर रहे थे। बोलो यहां तक चीजें क्लियर हैं बच्चे? अगर यहां तक क्लियर हैं तो जल्दी से बताओ कि हाँ यहां तक सारी चीजें क्लियर हैं। उसके बाद हम आगे बात करेंगे। ठीक है, क्या उसके बाद हम आगे बात करेंगे, कहेंगे कि प्रिपरेशन ऑफ लैंड और बात करेंगे पिट साइज वगैरह जो है हम लोग कैसे मेंटेन करते हैं। क्या प्रिपरेशन ऑफ लैंड और हम लोग पिट साइज की बात करेंगे। सेंट्रल यूनिवर्सिटी वाला पूछा है तो बच्चा सेंट्रल एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ की अगर आप बात कर रहे हो तो सेंट्रल एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ का मुझे अभी आइडिया नहीं है कि फॉर्म आ चुका है, वो तो आईसीआर से आता है, उसका तो अलग कोई फॉर्म आता ही नहीं है। सेंट्रल एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी का फॉर्म जो है वो आईसीआर से सीट फिल होती है। किससे? आईसीआर से सीट फिल होती हैं। और जो ये सीयूसीटी जिसकी आप बात कर रहे हैं वो चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी का भी एक फॉर्म आता है जहां पर एमएससी एग्रीकल्चर होता है। ठीक है, और सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो मणिपुर इम्फाल में है वो आपकी, या जो और हैं जैसे यूपी में रानी लक्ष्मीबाई है, ठीक है, बिहार में है, तो उन सब का वो है वो आईसीआर से सीटें फिल करते हैं, उनका अलग से कोई फॉर्म नहीं आता है।
चलिए प्रिपरेशन ऑफ लैंड की बात कर रहे हैं। किसकी? प्रिपरेशन ऑफ लैंड की बात कर रहे हैं। तो कह रहा है कि all preparation should be finished before planting, यानी कि प्रिपरेशन ऑफ लैंड में ऐसा कुछ नया नहीं करते हैं, सिर्फ वो करते हैं जहां पर आपको फील्ड तैयार करना है, वही प्लाउंग करने हैं, वही आ, क्या करना है, वही आपको मैनेज करना है सारी चीज़ें। बस ध्यान क्या रखना है, आपको सीज़न ध्यान रखना है कि कब हमें सारी चीज़ें करनी है। तो जो हमारा प्लांटिंग सीज़न है उस प्लांटिंग सीज़न से पहले हमको ये सब करनी है। और जो हमारा प्लांटिंग सीज़न होता है वो कब है, वो आपका जून और जुलाई का सबसे बढ़िया होता है। क्या प्लांटिंग सीज़न जो है वो जून और जुलाई होता है सबसे अच्छा, यानी कि इस टाइम हम करेंगे प्लांट। और प्लांट करेंगे तो प्लांट करने से पहले हमको पिट साइज और पिट वगैरह डेवलप करने होते हैं, क्योंकि उन्हीं पिट्स में हम क्या करेंगे, प्लांट्स को लगाएंगे। ठीक है, क्या करेंगे, उन्हीं पिट्स में हम प्लांट्स को लगाएंगे। तो अब देखते हैं कि पिट साइज क्या होता है। कह रहा pit size it varies from 75 to 90 centimetre depending upon the soil type. Soil type और टाइप ऑफ प्लांटिंग मटेरियल पे क्या करता है, ये वेरी कर जाता है। ठीक है, कह रहा कि अगर हार्ड सॉइल है तो वाइडर पिट्स चाहिए होंगे, और कह रहा है कि अगर टाइप ऑफ प्लांटिंग मटेरियल है, स्टम्प्ड बडिंग अगर है तो वाइडर एंड लार्जर पिट्स चाहिए होंगे। कह रहा and in germinated seed go for smaller pits, यानी कि अगर आप सीडलिंग को प्लांट कर रहे हैं, किसको, अगर आप सीडलिंग को प्लांट कर रहे हैं तो आप छोटे पिट्स को लगा सकते हैं, छोटे पिट बना सकते हैं। अगर आप किसको, अगर आप आ, मतलब सीडलिंग या ग्राफ्टेड को प्लांट्स को लगा रहे हैं तो फिर आप बड़े पिट का इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, बोलो यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं बच्चे? चलिए यहाँ तक अगर चीज़ें क्लियर हैं तो फिर अब हम चलें आगे और आगे देखते हैं कि आगे क्या है और आगे क्या खास होने वाला है। चलिए, ये एक आपको दिख रहा होगा, विजुअल हो रहा होगा आपकी स्क्रीन में। इसमें कुछ चीज़ें मैंने दिखी हैं, प्लांटिंग मेथड और स्पेसिंग की बात की है। क्या प्लांटिंग मेथड और स्पेसिंग की बात की है बच्चे? तो प्लांटिंग मेथड और स्पेसिंग, ठीक है। चलिए प्लांटिंग मेथड और स्पेसिंग की बात की है तो कह रहा है कि अगर हम हिली एरियाज पर लगाएंगे, कहाँ पर, हिली एरियाज पर लगाएंगे तो हम स्पेसिंग क्या रखेंगे, तो हम रखेंगे 6.7 गुणा 3.4। क्या अगर हम हिली एरियाज पर लगाएंगे तो 6.7 इंटू थ्री मीटर रखेंगे और नंबर ऑफ प्लांट्स जो आपके आएंगे वो 445 आएंगे पर हेक्टेयर। क्या पर हेक्टेयर आपके ये प्लांट्स आएंगे।
ठीक है बच्चे, उसके आगे कह रहा है फ्लैट एरिया पे अगर हम लगाएंगे तो हम स्क्वायर सिस्टम का इस्तेमाल करेंगे। किसका? स्क्वायर सिस्टम का इस्तेमाल करेंगे। और ये स्क्वायर सिस्टम बच्चे क्या, इस स्क्वायर सिस्टम में जो हम स्पेसिंग रखेंगे वो 4.9 इंटू 4.9 मीटर रखेंगे, तब जाके हमारे नंबर ऑफ प्लांट्स क्या आएंगे, 420 आएंगे। वो 420 मत समझ लेना आप लोग, कौन सा, कि वो 420 ही नहीं कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, बिल्कुल एग्जैक्ट नंबर की बात कर रहे हैं। ठीक है, चलिए यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं बच्चे। चलिए यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं तो फिर हम आगे बात करें क्या, आगे ट्रायंगुलर सिस्टम से अगर हम लगाएंगे तो हम स्पेसिंग रखेंगे 4.9 इंटू 4.9 और नंबर ऑफ प्लांट्स क्या होंगे, वो हो जाएंगे 470। ठीक है, अब आप सोच रहे होंगे कि नंबर ऑफ प्लांट्स कैसे बढ़ गए और स्पेसिंग तो हमने 4.9 ही रखी है। ठीक है, तो जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो नंबर ऑफ प्लांट्स आपके बढ़ जाएंगे। ठीक है, क्यों? क्योंकि कुछ प्लांट्स कैसे, जो आपका स्क्वायर बनेगा, स्क्वायर में जब आप लगाते हैं तो सारे प्लांट्स एक सीधी रेखा में आते हैं, लेकिन जब आप ट्रायंगल बनाएंगे तो कुछ प्लांट्स पहले लगेंगे, यानी कि ऑड और इवन रो के हिसाब से कुछ प्लांट्स कैसे लगेंगे, पहले लगेंगे, तो इस वजह से नंबर ऑफ प्लांट्स आपके बढ़ जाएंगे। ठीक है, तो कंफ्यूज मत होना कि यहाँ पर स्पेसिंग तो सेम है और प्लांट्स क्यों आपके ज़्यादा हो गए, समझ रहे हैं बच्चे? ठीक है, चलिए तो यहाँ तक आपको समझ में आया। अगर चीज़ें समझ में आई हैं तो जल्दी से एक बार कमेंट कराओ, कमेंट करके बताओ बच्चे कि हाँ चीज़ें क्लियर हैं। ठीक है, चलिए यहाँ तक अगर आपको समझ में आ गया है तो आप जल्दी से एक बार कमेंट करके बताओ कि हाँ सर यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर हैं। और उसके बाद फिर हम लोग देखते हैं आगे कि आगे क्या खास होने वाला है। चलिए जल्दी बताइए।
ए आएगा, ए आएगा, एटी फोर बता रहा है। चलिए देखते हैं एटी फोर है या नहीं है, ठीक है। चलिए एटी फोर आप लोगों को बता रहा है, जो है नहीं तब ऐड करूंगा, लेकिन ये करना एक बार जरूरी है। देखो पच्चीस और पाँच तीस, तीस और दो बयालीस और दो बयालीस, कितना आएगा अगर हम यूनियन करते हैं बयालीस आएगा, तो जीरो पॉइंट वन ठीक है, इसका डबल कितना आता है आप इसको एक बार में ही ऐड करने की कोशिश करो, आप ऐड कर देखो यहाँ का एडमिशन हमारे लिए
चलिए देखो, ये बच्चे पूछ रहे थे कि निशी पूछ रही हैं कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी वाला, देखो बच्चे वो सी you C T अलग है, आपको मालूम है कि आई सी आर अपना अलग एग्जाम कराता है। ठीक है, तो ज़्यादा कंफ्यूज मत हो आप लोग, आप अपने सिर्फ एग्जाम पर फोकस करो। सी you C T में अभी एग्रीकल्चर का कोई ऐसा सीन नहीं है, जो भी एग्जाम होगा वो आई सी आर से होगा। हाँ, जब इसको ऐड किया जाएगा तब सर पर नोटिफिकेशन में सिर्फ यूजी वालों के लिए दिखा है, पीजी वालों के लिए नहीं है, इस पे एक वीडियो बनाइए। बिल्कुल ज़रूर बनाएंगे बच्चे, मैंने आपकी चीज़ को देख लिया है, मैंने सी यू सी टी को भी अभी देखा है, आप जो कह रही हैं हम उस पर डिस्कस, हम उस पर वीडियो बनाएंगे, पूरा वीडियो आपको बताया जाएगा, ठीक है। बहुत सारे बच्चे परेशान हो रहे होंगे, लेकिन फिलहाल में जब तक अभी कोई नोटिफिकेशन नहीं है तब तक आपका एग्जाम आईसीआर ही कराएगा। अगर ऐसा कुछ होगा तो आपका अब तक ऐसा आ जाता नोटिफिकेशन कि अब इस बार कौन कराएगा, वो कराएगा। तो हम इस पे वीडियो बनाएंगे, जरूर बनाएंगे, ठीक है बच्चे। चलिए अभी इसको पढ़ लो, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं। चलिए आगे चलते हैं, आगे हम बात करेंगे आफ्टर केयर की। तो देखो अब यहाँ से पढ़ना बहुत ध्यान से, क्या अभी तक आपने ध्यान से नहीं पढ़ा कोई बात नहीं, अब यहाँ से पढ़ना ध्यान से, क्यों? क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनता है। rubber में कहीं से क्वेश्चन बने ना बने, लेकिन यहाँ से एक क्वेश्चन अब जरूर बनता है और वो हम लोग डिस्कस करेंगे यहाँ से। तो कह रहा आफ्टर केयर, क्या आफ्टर केयर की बात कर रहे हैं तो पहली चीज है, कह रहा for rubber tree under tapping. तो टैपिंग जो शब्द है ये एक काफी बड़ा मुद्दा है, इसको हम लोग बहुत डिटेल में समझेंगे अभी, ठीक है। यहां से क्वेश्चन बनते हैं इस टैपिंग से। तो कह रहा है for rubber tree under tapping usually even seven year of age, यानी कि जो प्लांट सात साल के ऊपर के हो जाते हैं, यानी कि सात साल से ज्यादा के हो जाते हैं, उनमें क्या करते हैं, उनमें हम लोग टैपिंग करते हैं, यानी कि वो टैपिंग के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। इस बात को समझना। उससे पहले मैन्योरिंग देख लेते हैं, फिर हम यहाँ पर टैपिंग को पूरा डिटेल में समझेंगे। कह रहा apply twelve is to six is to six, यानी NPK grade mixture at the rate of 400 kilogram प्रति हेक्टेयर। कह रहा है कि जो एनपीके आपका बारह छः छः के अनुपात का आता है उसको 400 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर के हिसाब से आपको देना है। कब? दो स्प्लिट डोज में देना है। कब? अप्रैल से मई के टाइम पर, और दूसरा सितंबर अक्टूबर के टाइम पर। ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद कह रहा है P2O5 has been applied to rubber in the form of rock phosphate। इस बात को आप ध्यान रख लेना, पूछा जाएगा कि जो rubber में फास्फोरस अप्लाई किया जाता है वो किस फॉर्म में दिया जाता है, तो आप इसको ध्यान रखेंगे बच्चे कि ये रॉक फास्फेट के फॉर्म में दिया जाता है। किसके? रॉक फास्फेट के फॉर्म में दिया जाता है। इस बात को आप ध्यान रखेंगे। अब हम यहां से डिस्कस करेंगे टैपिंग के बारे में, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यहां पे ही सबसे ज्यादा चीजें, इमेज आप देख लो, ये है आपकी टैपिंग। क्या है? ये है टैपिंग, इसको बोलते हैं टैपिंग। टैपिंग का मतलब कि rubber से जो लिक्विड निकल रहा है, क्या rubber से जो लिक्विड निकलता है, यानी कि जो लिक्विड rubber होती है वो आपकी कैसे कलेक्ट की जा रही है। ये देखो यहाँ पे एक निशान लगाया गया है और यहाँ पे एक छोटा सा ये पत्ती लोहे की लगा दी है और इससे ये लेटेक्स जो है इकट्ठा होकर नीचे यहाँ पर एक स्टैंड लगा दिया है और उस स्टैंड में एक बाउल रख दिया है। उसी बाउल में जो इसका लेटेक्स है वो कलेक्ट हो रहा है। क्या जो इसका लेटेक्स है वो कलेक्ट हो रहा है। इसी प्रोसेस को टैपिंग कहते हैं। अब इस टैपिंग को करने में बहुत सारी चीज़ें होती हैं, उसको हम समझेंगे। क्वेश्चन आपका टैपिंग से पूछा जाता है। क्या क्वेश्चन आपका टैपिंग से पूछा जाता है, तो उस टैपिंग को हम लोग ध्यान रखेंगे, उस पे हम लोग देखते हैं। ठीक है, चलिए इस टैपिंग पे हम लोग क्वेश्चंस बनते हैं तो उसको अब हम लोग देख लेते हैं। टैपिंग की बात करें तो कह रहा लेटेक्स, यानी कि लेटेक्स किसको कहते हैं? लेटेक्स वो जो आपको मिल्क दिखाया है व्हाइट कलर का, उसको लेटेक्स कहते हैं। कह रहा latex is obtained from the bark of the rubber tree. कह रहा जो लेटेक्स है यानी कि जो मिल्क है वो कहाँ से? वो rubber ट्री की बार्क से ऑब्टेन्ड होता है। इस बात को आप ध्यान रखेंगे। फिर बाय टैपिंग, टैपिंग के माध्यम से जब आपने टैप करेंगे तब वो आपका कलेक्ट होगा। कह रहा tapping is the process of controlled wounding during which thin shaving of the bark is removed to induce the flow of latex. कह रहा है कि टैपिंग में करते क्या है? टैपिंग में करते हैं बच्चे कि जो आपका प्लांट है उसकी जो बार्क है उस पे क्या करते हैं, एक कट लगाते हैं। यहाँ पे लिखा है सेविंग। सेविंग से मतलब वो सेव करने से नहीं है, सेविंग से मतलब है कि किसी चीज को क्या करना, छील देना या उसको हटा देना, तो वो सेव करना है। जैसे ही वो यहाँ से निकाला जाएगा, सेव किया जाएगा, यानी कि बार्क को हटाया जाएगा, तो वहां से लेटेक्स निकलना स्टार्ट होगा। ठीक है, चलिए चलिए अभिषेक बाबू बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है बच्चे, चलिए आपको अच्छा लग रहा है क्लास, बहुत अच्छी बात है। चलिए चलिए मुझे आपका मैसेज मिल गया, बहुत बहुत धन्यवाद बाबू। ठीक है, चलिए तो ये सारी चीजें हैं, यहां पर आप समझ रहे हो कि क्या करते हैं, उसको रिमूव कर देते हैं। ठीक है, तो वहां से लेटेक्स का जो फ्लो है वो निकलने लगता है। क्या होने लगता है? वो निकलने लगता है। आगे कह रहा है the number of latex vessels increase toward the cambium, यानी कि जो कैम्बियम टिश्यूज होते हैं उस पर क्या करते जाते हैं, बढ़ाते जाते हैं और लेटेक्स आपका निकलता रहता है। कह रहा tapping cut extend to half of the circumference of the tree, half spiral. Half spiral का मतलब ये है, इमेज में आप देखो कि जो ये कट लगाया गया है, ये जो कट लगाया गया है ये पूरा गोलाकार नहीं होता है। क्या पूरा गोलाकार नहीं होता है, वो आपका कैसा होता है, वो आपका आधा होता है, यानी कि हाफ स्पाइरल लगाया जाता है। कैसा? हाफ स्पाइरल लगाया जाता है, पूरे में नहीं लगाया जाता है, थोड़ा सा टिल्टेड होता है ताकि फ्लो बना रहे और टैप वो आपका जो लेटेक्स है वो इकट्ठा हो जाए नीचे। ठीक है, चलिए कह रहा and slope down to the right, यानी कि हल्का सा टिल्टेड रहेगा तो जो लेटेक्स है वो आपका कैसे, वो आपका नीचे आ जाएगा। तो दो चीजें आपको ध्यान रखनी है, निकलेगा कहां पर, बार्क से निकलेगा, और कैसे, हल्का सा जब आप उसको काटेंगे तब निकलेगा। आगे हम देखते हैं, कह रहा है standard of tappability and height of opening. ठीक है, क्या स्टैंडर्ड ऑफ टैपेबिलिटी, यानी कि टैपेबिलिटी के लिए क्या स्टैंडर्ड होते हैं, किस हाइट पर आपको ओपनिंग करनी है, वो सारी चीजें हम यहाँ पर बात करेंगे। कह रहा budded plants are regarded as tappable when they attain a girth of 50 centimetre at a height of 120 centimetre from the bud union. क्या कह रहा है कि वो प्लांट्स जो बडेड प्लांट है, 50 सेंटीमीटर उनकी गर्थ यानी कि स्टेम की जो मोटाई है वो 50 सेंटीमीटर हो जाए, और हाइट जो है, क्या जो हाइट है वो आपकी क्या हो जाए, वो 125 सेंटीमीटर हो जाए, तो वो कंसीडर होने लगते हैं किसके लिए, टैपिंग के लिए। कह रहा in seedlings the first opening for tapping is recommended at a height of 50 centimetre and when the girth is 55 centimetre. यानी कि सीडलिंग प्लांट है तो 50 सेंटीमीटर हाइट पर और 55 सेंटीमीटर गर्थ पर आप टैपिंग कर सकते हैं। कह रहा if opening at a higher level is preferred the seedling tree can be opened at a height of 90 centimetre when the girth at that level is 50 centimetre. आप क्या कि अगर प्लांट्स कैसा है, अगर ओपनिंग है हायर लेवल पर यानी कि आपको ज़्यादा ऊंचाई पर करनी है, तो फिर आपका क्या हाइट जो होगी वो 90 सेंटीमीटर रखी जाएगी और जो स्टेम की गर्थ होगी वो 50 सेंटीमीटर होगी। ठीक है सर, लेटेक्स कितना थिक होता है, कंप्लीटली लिक्विड और सेमी लिक्विड? बच्चा लिक्विड ही होता है, वो बाद में ड्राई किया जाता है, बाद में प्रोसेस किया जाता है। पहले बिल्कुल जैसे अगर कैसे बात की जाए, आपने बड का प्लांट देखा है, बरगद का प्लांट आपने देखा है, बरगद के प्लांट्स में अगर आपने देखा है कि जो मिल्क निकलता है ना प्लांट्स को इंजर करने पर, ठीक है, सेम वैसा ही लिक्विड निकलता है। फ्लुएंसी जो इसकी होती है बहुत थिक नहीं होती है, शुरुआत में नॉर्मल होता है, बाद में इसको प्रोसेस करके थिक किया जाता है। ठीक है, बाद में इसको प्रोसेस करके इसको बहुत सारी प्रोसेस होती हैं, केमिकल प्रोसेस, जिसके बाद इसको नेचुरल rubber के बजाय फिर उसको जो आपकी नॉर्मल ये वाली rubber आती है उसमें कन्वर्ट किया जाता है। ठीक है, वैसे ये बिल्कुल लिक्विड ही होता है, कंप्लीटली लिक्विड होता है, सेमी लिक्विड नहीं होता है। ठीक है, चलिए उसके बाद इसमें बहुत सारी प्रोसेस होती है, हमें उस पर अभी नहीं जाना है, हमें सिर्फ अभी क्या करना है, अभी लेटेक्स को कलेक्ट करना है, क्योंकि यहीं से कलेक्शन से ही आपके क्वेश्चंस बनते हैं। ठीक है, चलिए, तो ये गर्थ की हम बात कर रहे हैं। कह रहा in a budded Trees subsequent panels are also opened at the same height, that is 125 centimeter. The height specified for opening subsequent panel on a seedling tree is 100 centimeter. यानी कि कह रहा है कि जब आप एक बार स्टार्ट कर देंगे, ठीक है, क्या जब एक बार आप स्टार्ट कर देंगे तो स्टार्ट करने के बाद जो लगातार प्रोसेस चलती है इसकी कलेक्शन की, वो कितने, वो आपका 125 सेंटीमीटर और सीडलिंग के लिए 100 सेंटीमीटर, हाँ 100 सेंटीमीटर की हाइट पर आप इसको करते रहते हैं। ठीक है, चलिए तो ये तो हो गई टैपेबिलिटी की बात। अब हम आगे बात करेंगे, कह रहा it will be generally economic to begin tapping when 17% of the tree is selected area attained the standard girth. कह रहा है कि ये सबसे अच्छा कब होगा, इकोनॉमिक कब होगा, यानी कि प्रॉफिट प्रॉफिटेबिलिटी कितनी होगी। सर लेटेक्स कलेक्ट करने की कोई टाइमिंग है? हाँ बच्चे सब बताएंगे, अभी आपको सब बताएंगे कि किस टाइम पर लेटेक्स आपको कलेक्ट करना चाहिए, कब आपको नहीं करना चाहिए, सारी चीज़ें हम अभी डिस्कस करेंगे। ठीक है, लेटेक्स कलेक्ट करने की टाइमिंग हम आपको सारी चीज़ें यहाँ पर बताएंगे अभी। ठीक है, चलिए
नंबर बना
चलिए यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। उसके बाद कह रहा है in the traditional region it takes an average of seven year to reach this state. यानी कि मैंने आपको बताया था सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको याद रखनी है वो याद रखनी है कि प्लांट्स जब सेवन ईयर से बड़ा होगा तभी हम उसमें ये स्टार्ट करेंगे टैपिंग। ठीक है, तो ये आपसे पूछा जाएगा कि टैपिंग कब स्टार्ट करेंगे, तो आप बताएंगे more than seven year old tree में। कह रहा planting of advance material like polybag plants reduce the immaturity period, यानी कि जो टैपिंग का पीरियड है, क्या जो टैपिंग का पीरियड है वो आपका रिड्यूस हो जाएगा अगर आप प्लांट्स पॉली बैग में लगाते हैं। किसमें? पॉली बैग्स में लगाते हैं। क्यों? क्योंकि उतनी अच्छी ग्रोथ उसको मिलेगी नहीं। कह रहा in India the best period of open new areas for tapping is March to April. क्या कि जो नए एरियाज हैं, यानी कि जो नई टैपिंग आपको करनी है वो कब करनी है? मार्च और अप्रैल के महीने में आपको करनी है। सबसे बढ़िया महीना होता है कौन सा? मार्च और अप्रैल का। उसके बाद कह रहा है the tree that are left behind during the season for want to sufficient girth may be considered for the opening in September. वैसे तो आपको नई टैपिंग स्टार्ट कब करनी है? मार्च के महीने में स्टार्ट करनी है, यानी कि मार्च अप्रैल का जो महीना है तब करनी है। लेकिन अगर आपका प्लांट परफेक्ट गर्थ पे नहीं है, यानी कि स्टेम की जो मोटाई है वो परफेक्ट नहीं है, तो आप उसको सितंबर में भी स्टार्ट कर सकते हैं। ठीक है, ये तो हो गई बात स्टार्टिंग की। ठीक है, क्या ये तो हो गई बात स्टार्टिंग की। अब हम आगे देखते हैं यील्ड की हम बात करते हैं। किसकी?
देखो स्टार्टिंग करते हैं जो आपका रेनी सीजन वाला एरिया है उस टाइम पे सबसे अच्छी यील्ड देता है आपका rubber. क्या उस टाइम आपका सबसे अच्छी यील्ड देगा, यानी कि जो लेटेक्स है या वो या जो प्रोडक्शन है वो आपका ज़्यादा रहेगा। दूसरी चीज़, आप इसको कैसे थ्री मंथ के इंटरवल पर या फिर आपको मंथली या ट्वेल्व कैसा ट्वेल्व मंथ या थ्री मंथ के इंटरवल पर आप टैपिंग कर सकते हैं, ठीक है। इसकी टैपिंग चलती रहती है, कोई ऐसा स्पेसिफिक ये नहीं होता है कि नहीं आपको वो करना है, ठीक है। आप तीन महीने के अंतराल पर आप इसको टैपिंग कर सकते हो, तीन महीने छः महीने ऐसे करके आप टैपिंग कर सकते हो, ठीक है बच्चे। चलिए यहाँ तक क्लियर है, लेकिन स्टार्टिंग कब होगी ये मैंने आपको बता दिया। उसके बाद यील्ड की बात करते हैं, किसकी यील्ड की बात करते हैं तो कह रहा यील्ड जो है in South India the annual yield of rubber is about 375 kilogram per hectare. तो आप समझ सकते हैं कि कितना कम लेटेक्स निकलता है, क्या कितना कम लेटेक्स निकलता है, कह रहा 375 किलोग्राम पर हेक्टेयर, समझ रहे हो इस बात को, per annum, per hectare per annum, ठीक है, ये तो बताया ही नहीं, पर हेक्टेयर पर एनम यानी कि एक हेक्टेयर से एक साल में कितना 375 किलोग्राम निकलेगा फ्रॉम द सीडलिंग्स, यानी कि जो सीड से डेवलप किए गए हैं। कह रहा where budded plantation yield 900 to 1000 kilogram of rubber per hectare per year, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा अमाउंट में नहीं निकलता, आपको मालूम है कि क्या थोड़ा थोड़ा करके निकलता है, ठीक है। चलिए कह रहा average latex yield 1000 to 2000 kilogram per hectare, even sometimes it range from 850 to 2500, यानी कि हज़ार से 2000 किलोग्राम तक है, लेकिन कभी कभी वेरी कर जाता है तो साढ़े आठ सौ से लेकर 2500 किलोग्राम तक चला जाता है। मार्केट रेट 40 से 50 किलोग्राम पर केजी है, लेकिन ये आपका अब रेट, इससे आपको कोई मतलब नहीं होना है, ठीक है। क्या इस रेट से आपको कोई मतलब नहीं है। अब हम आगे चलते हैं और आगे देखते हैं। यहाँ तक आपकी चीज़ें हो गई क्लियर, क्या यहाँ तक आपकी चीज़ें हो गई क्लियर। इसमें ज़्यादातर टैपिंग से क्वेश्चंस आपके बनते हैं, क्या टैपिंग आपके क्वेश्चंस बनते हैं और टैपिंग से बहुत सारी चीज़ें आपकी पूछी जाती हैं। बोलो यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं बच्चे? जल्दी से एक बार कमेंट करके बताओ कि यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर हैं।
बताइए, बहुत ध्यान से सुनना, इसमें हमें करना है, इसका लंबा क्वेश्चन।
Five to six hour, five to six hour. चलिए ठीक है, तो ये थी आज की हमारी क्लास जिसमें हमने आपको rubber की चीज़ें जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो सारी डिस्कस की यहाँ पर, ठीक है। बाकी ये आपको मालूम ही होगा कि इस पे इस समय ऑफ चल रहा है, किसका ऑफ चल रहा है, टेस्ट सीरीज़ पर, यानी कि टेस्ट सीरीज़ जो बच्चे परचेज करना चाहते हैं उस पर ऑफ चल रहा है वाई चार सौ तैंतालीस एस कोड के साथ। किससे? वाई चार सौ तैंतालीस एस कोड के साथ चल रहा है ऑफ। जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं इफ्को ए जी टी या I B P S A F O या किसी और एग्ज़ाम्स की, ज़रूरी नहीं है कि आप agriculture के ही हैं, कोई और भी बच्चे हैं जो रिलेटेड है या adda247 पे टेस्ट सीरीज़ परचेज़ करना चाहते हैं, वो वाई चार सौ तैंतालीस एस कोड का इस्तेमाल करके परचेज़ कर सकते हैं। सबसे मिनिमम प्राइस की जो टेस्ट सीरीज़ है वो नाइन्टी नाइन रुपीज़ की है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि वो agriculture की ही होगी, वो किसी और सब्जेक्ट की भी हो सकती है। जो सबसे लोवेस्ट प्राइस रखा गया है वो नाइन्टी नाइन रुपीज़ है, इसीलिए उसमें लिखा है स्टार्ट फ्रॉम नाइन्टी नाइन। ठीक है बच्चे, बाकी ये आपका इफ्को ए जी टी का बैच शुरू हो रहा है कब से? बारह अप्रैल से। इफ्को ए जी टी का बैच शुरू हो रहा है बारह तारीख से और बहुत सारे बच्चों ने बैच परचेस कर लिया है, ऑलरेडी बैच स्टार्ट हो जाएगा बारह तारीख से, ठीक है। स्टडी प्लान वगैरह सब रेडी हो गया है। दूसरी चीज़, ये बैच आपको वाई चार सौ तैंतालीस कोड के साथ तेईस सौ रुपये के साथ मिलने वाला है। वाई चार सौ तैंतालीस कोड के साथ ये आपको तेईस सौ रुपये का मिलेगा, वो भी कितने, छः महीने की वैलिडिटी के साथ, ठीक है। चलिए, ये छः महीने की वैलिडिटी के साथ था। और आगे चलते हैं, ये आपका महापैक था, मैंने आपको बताया था कि फाइव फोर डबल नाइन में से ऑफर था, लेकिन अब वो ऑफर हो गया है ख़त्म। क्या हो गया है? वो हो गया है, वो ऑफर हो गया है ख़त्म। One time latex collecting five to six hour. बच्चे देखो होता क्या है कि अल्टरनेट डेज पर कलेक्ट किया जाता है। क्या? अल्टरनेट डेज पर कलेक्ट किया जाता है और फिर उसके बाद रेस्ट पीरियड आता है कि प्लांट रेस्ट करेगा, फिर उसके बाद फिर कलेक्ट किया जाता है। तो ये वैरायटी स्पेसिफिक भी होता है, किसी में तीन महीने का रेस्ट होता है, किसी में छः महीने का रेस्ट होता है, ठीक है। तो इस हिसाब से ये चलता रहता है, ठीक है। चलिए, ये आपका है वाई चार सौ तैंतालीस कोड के साथ। अब ये सिर्फ बारह महीने की वैलिडिटी के साथ बचा है, कितने? बारह महीने महीने की वैलिडिटी के साथ है। और ये पुराना जो आपका प्राइस था नौ हज़ार के आसपास वाला, उसी प्राइस पर पहुंच गया है। दूसरी चीज़, मैंने आपसे उस टाइम पे बताया था कि ये वाला जो महापैक है इसमें आपको और भी पैक, यानी कि जो भी agriculture के ऐप हैं वो आपको इसमें इंक्लूड होके मिलेंगे, ठीक है। जैसे जो बच्चे उस टाइम पे इफ्को ए जी टी खरीद रहे थे, तो अगर वो इसको परचेस कर लेते फाइव फोर डबल नाइन में, तो इफ्को ए जी टी भी उनको मिलता साथ में, और साथ ही साथ वो और भी एग्ज़ाम्स की तैयारी कर सकते, यानी कि वो किसी और एग्ज़ाम्स को भी टारगेट कर रहे थे तो उसके लिए भी वो प्रिपरेशन कर सकते थे यहाँ पर, ठीक है। लेकिन अब ये उस पर वापस चला गया है उसी प्राइस पर, तो जब आएगा तो आपको इन्फॉर्म किया जाएगा। बाकी जो बच्चे परचेस करना चाहते हैं वो वाई चार सौ तैंतालीस कोड के साथ परचेस कर सकते हैं। चलिए, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें बच्चे, ठीक है, और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें। उसके साथ साथ अड्डा का अगर आपने एप्लीकेशन नहीं डाउनलोड किया है, यानी कि adda247 का आपने ऐप डाउनलोड नहीं किया है, तो ऐप को डाउनलोड कर लें। और साथ ही साथ आपको अब यूट्यूब के वीडियोस भी कहाँ पर, यूट्यूब के वीडियोस भी आपको कहाँ पर मिलेंगे, आपको मिलेंगे वहाँ पर, यानी कि आपको एप्लीकेशन पर आप यूट्यूब के वीडियो भी मिलने लगेंगे। जल्दी से इस पर प्रोसेस की जा रही है, वो वीडियोस का सेगमेंट भी आपको यहाँ पर दिखने लगेगा। तो डाउनलोड करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए, तो अब फिर कल मुलाकात होगी, आ, कल मुलाकात होगी सुबह साढ़े दस बजे अपनी क्लास के साथ, जिसमें हम लोग एम सी क्यूज़ कराते हैं, और फिर तीन बजे और उसके बाद शाम को सात बजे। तो जुड़ना ना भूलें। तब तक के लिए जय हिंद।